भूख से मर गए थे अकाल के कारण, मगर आपकी पीठ में
नमस्कार, मैं NUPUR BARNWAL, आप देख रहे हैं National Dastak। UTTAR PRADESH में चुनाव हो रहा है या कोई खेल चल रहा है, ये मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि आए दिन सत्ताधारी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की रैली फ्लॉप होती नजर आ रही है। उनकी रैलियों में भीड़ ही नहीं जुटती, लोग ही नहीं आते, कुर्सियां सारी खाली रहती है। मतलब इतनी बेइज्जती हो गई है, जनता इन्हें कह भी रही है कि ऐसे जुमलेवादों वाली सरकार नहीं चाहिए, फिर भी ये लोग सुनने को तैयार ही नहीं है। अब गृह मंत्री AMIT SHAH जी की जनसभा सुपर फ्लॉप रही, भीड़ नहीं जुटी, जिसकी वजह से जनसभा में लगी कुर्सियां खाली ही रह गई। घटना बांदा की है, जहां पर गृह मंत्री AMIT SHAH जी जनसभा को संबोधित करने पहुंचे और वहां जो हालत हुई है, जो भयंकर बेइज्जती हुई है इनकी, वो देखने लायक है। चलिए आपको भी दिखाते हैं। AMIT SHAH जी वहां पहुंच तो गए, लेकिन वहां का माहौल देखकर वो घबरा गए, चौंक गए कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी और योगी आदित्यनाथ सरकार ने पांच साल के अपने कार्यकाल में जो अच्छा काम किया है, अब उसी का फल उन्हें मिल भी रहा है। जनता उनकी जमकर खातिरदारी कर रही है, अच्छे से स्वागत कर रही है। हर तरफ उनका बहिष्कार करके और उनके नेता और मंत्रियों को डंडों से पीट कर और उनकी कुटाई करके वो तस्वीरें आपको रोज रोज दिखाई रहे हैं। पहले तो भाजपा के विधायक दौड़ाए जा रहे थे, नेता कार्यकर्ता भगाए जा रहे थे, यहाँ तक कि उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का विरोध किया जा रहा था। कहीं कहीं तो उनकी जनसभा में भीड़ भी नहीं जुट पाती, जिसकी खबरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। लेकिन पहले चरण में ऐसा लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी को बुरी हार का सामना करना पड़ सकता है, जहां क-, किसान उनका विरोध कर रहे हैं, तमाम जाट भाई उनका विरोध कर रहे हैं, लेकिन हालात बेहद खराब हैं, हालात बद से बदतर हो चुके हैं। हम आपको वो तस्वीरें दिखाएंगे, वो वीडियो दिखाएंगे, सारे सबूत दिखाएंगे जो भारतीय जनता पार्टी के ढकोसलों को पूरी तरह से बेनकाब करके रख देगा। पहला चरण, दूसरा चरण, तीसरा चरण, चौथा चरण, हर चरण में भारतीय जनता पार्टी मुंह की खानी पड़ेगी, क्योंकि जनता इतनी नाराज है कि खुद प्रधानमंत्री मोदी के आने से भी उनकी दाल नहीं गलने वाली है, कोई बात नहीं बनने वाली है। अब बांदा में गृह मंत्री AMIT SHAH जी के जनसभा से जो तस्वीरें सामने आ रही है उसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे, हैरान रह जाएंगे कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। इस वीडियो पर एक नजर डालिए। ये वीडियो AMIT SHAH जी की जनसभा की है। उनकी वीडियो है जिसमें जो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है, वायरल कर रहे हैं लोग इसे। इस वीडियो में देखिए AMIT SHAH जी की जनसभा में कितने लोग मौजूद हैं। ये इतनी सारी कुर्सियां जो लगाई गई हैं वो सारी खाली ही है और दूर दूर तक आप जहां भी अपनी नजर घुमाएंगे आपको लोग नहीं दिखेंगे। सबसे पहले आप इस वीडियो को देखिए।
भूख से मर गए थे, अकाल के कारण, मगर आपकी पीठ में।
तो आप सोचिए कि भारतीय जनता पार्टी की क्या हालत हो रखी है UTTAR PRADESH चुनाव में। और आपको याद होगा जब प्रधानमंत्री मोदी उनकी रैली थी तब उनकी रैली में भी लोगों ने जाने से इनका, इनकार कर दिया था, मना कर दिया था, उनका भी विरोध किया, लोग उनकी सभा में शामिल नहीं होना चाह रहे थे। अगर एक प्रधानमंत्री का इस तरह से विरोध किया जा रहा है तो आप समझ सकते हैं कि क्या हालत हो चुकी है इनकी, क्या लोग इन्हें पसंद कर रहे हैं या नहीं कर रहे, कितना विरोध कर रहे हैं, कितना इनके लिए इनके मन में गुस्सा है भारतीय जनता पार्टी को लेकर। और UTTAR PRADESH में भाजपा का क्या हाल है। प्रधानमंत्री मोदी के रैली में भीड़ जुटाने के लिए तीन जिलों से लोगों को बुलाया गया था। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, तीन जिलों से, कासगंज से, एटा से और बदायूं से। याद होगा कि इससे पहले भी वाराणसी में जब प्रधानमंत्री की रैली थी, प्रयागराज में उनकी रैली थी, तो कैसे भीड़ जुटाने के लिए दूर-दूर से लोगों को, महिलाओं को बुलाया जा रहा था और उन लोगों को पता भी नहीं था कि आखिर उन्हें बुलाया क्यों जा रहा है, पैसे किस बात के दिए जा रहे हैं। बाद में जब वो महिलाएं वहां मौके पर पहुंची तो जाकर उन्हें पता चला कि उन्हें म-, प्रधानमंत्री मोदी जी के भाषण सुनने के लिए वहां बुलाया गया है। वहीं दूसरी तरफ आज UTTAR PRADESH में तीसरे चरण में मतदान होने थे। मतदान शुरू होने के बाद सबसे पहले जो खबर बाहर निकल कर आ रही है वो ये है कि हर जगह से ईवीएम की खराबी की खबर आ रही है। कुछ लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि ईवीएम ठीक से काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से लोगों को वोट देने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उसके बाद आदर्श आचार संहिता के नियमों के उल्लंघन की खबरें सामने आ जाती हैं। कोई फोटो खींच कर डाल दे रहा है, वीडियो बनाकर डाल दे रहा है। उसके बाद ये खबर सामने आ रही है कि जो वोट डाल रहे हैं समाजवादी पार्टी को, बटन दबा रहे हैं सपा का और वोट जा रहा है भारतीय जनता पार्टी को। तो समझिए कितना बड़ा धोखा है ये जनता के साथ। पहले और दूसरे चरण के वक्त भी यही खबरें निकलकर सामने आ रही थी और अब तीसरे चरण में भी लोग परेशान दिख रहे हैं। बिल्कुल यही खबरें फिर से देखने को मिल रही हैं जो पहले चरण में देखने को मिली थी, दूसरे चरण में देखने को मिली थी। और चुनाव आयोग बिल्कुल चुपचाप आंखें मूंद कर ये सब देख रहा है, बिल्कुल मौन है, कोई संज्ञान नहीं ले रहा है इन सारी हरकतों पर। लगातार शिकायतें की जा रही है, लोग परेशान हैं। तीसरे चरण में तेरह जिलों के उनसठ विधानसभा सीटों पर मतदान हो रहा है और हर जगह से बस यही खबर आ रही है कि ईवीएम सही से काम नहीं कर रहा है, ईवीएम खराब है। झांसी से खबर आई है कि ईवीएम खराब है, जालौन से खबर आई है कि ईवीएम खराब है, एटा, हाथरस, पठानकोट, हर जगह से बस यही खबरें आ रही हैं। तो आप सोच सकते हैं कि किस तरह से धांधली की जा रही है, जीत के लिए किस तरह से हर दिन कोई ना कोई नया खेल रचा जा रहा है। मतलब इन लोगों को हार का डर इतना सता रहा है कि अब ये बौखला उठे हैं, इनकी सभाओं में लोग नहीं जाना चाहते, इससे पूरा खेल साफ हो चुका है। खैर, इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहिए National Dastak। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।